Hello Traders, Welcome back to my YouTube channel Affinity Bowl, The Art of Trading, Money Simplify Life and We Simplify Trading इस वीडियो में आज बेसिकली हम TVS Motors के बारे में बात करने वाले हैं कि TVS Motors अभी किस लेवल पे है, रिजिसन पे है, सपोर्ट पे है और आने वाले टाइम में TVS Motors में किस तरह की मोमेंट हो सकती है अगर आपने किसी position को hold किया हुआ है, तो आप उसको किस target पे देखते हैं, किस SL पे देखते हैं आज हम बेसिकली TVS Motors में technical analysis through chart समझेंगे कि अभी TVS Motors में basically क्या हो सकता है जैसा कि आपको पता है अभी market बहुत ज़्यादा bearish face में चल रहा है आने वाले दिनों में हमें market में और गिरावट देखने को मिल सकती है तो इन सब सारे चीजों को देखते हैं, TVS Motors में आप कैसे trade कर सकते हैं चाहे वो एक long term trade हो, या swing trade हो, या intraday based trade हो तो आईए चार्ट पे समझते हैं, TVS Motors में किस तरह का pattern मना हुआ है और आपको किस तरह का trade करना है तो टेडर्स, TVS Motors का ये 5 मिल टाइम फ्रेम का चार्ट है जैसे कि आप देख रहे हैं कि आज पूरे दिन की market की moment कैसी रही है ठीके market ने जो open दिया था, वो 744 का open करके market ने एक high लगाया था 760 का, उसके बाद closing है 750 की और जो last में market ने जो downfall दिया था, वो कहीं ना कहीं 745 के round दिया था अगर अभी आप मेरे telegram channel पे नहीं है, या मेरे telegram group में नहीं है तो आप उसको जाके subscribe कर सकते हैं, group को join कर सकते हैं क्योंकि मैंने वहाँ पे TBS motor को shot करवाया था 753 पे 753 पे जो पहला target मैंने दिया था, 740 के दिया था और लेकिन market ने क्या 740 का low लगाया, जो almost 8 रुपे का decent move था यहाँ पे profit booking बनती थी, उसके बाद market ने एक upside move दिया है ठीके, ये तो रहा intraday के बाद, अब मैं आपको daily के chart पे लेके चलता हूँ और daily के chart पे हम यह समस्ते हैं, आने वाले दिनों में TVS Motors में किस तरह का moment हो सकता है, ठीके, यह आपका daily time frame का chart है, daily time frame का chart है और market ने जो आज closing दिया है, वो 749 का दिया है, आप देखिए कहीं ना कि market ने जो high लगाया था, वहाँ से price से rejection मिल रही है, 760 से, ठीके, अगर ये level breach होता है, 766 का level breach होता है, तब जाके आपके TVS Motors में entry बनती है, अभी ये पूरा bearish है, यहाँ से downfall आने के तकरीबन यहाँ 607 तक यह down आ सकता है, पहला जो target short के लिए होगा, वो 792 यानि 700 के आसपास होगा, और जो second major target होने वाला वो 600 के आसपास होने वाला है, अब बात करती है, यह जो level है, यह इतना important क्यों है, अब देखिए, previously भी यह तरह का resistance है, अब यह license ड्रॉ कर देता हूँ मैं, यह जो level है अब का 754 के आसपास था, यह बहुत perfect एक resistance इसको मिल रही है, अगर market TBS motor की 766 या 770 को cross करता है, तब जाके हम इसमें एक entry सोच सकते हैं, अभी लेकिन अभी जैसा कि आपको पता है, market एक bear face में चल रहा है, और कहीं निफ्टी, bank, निफ्टी और global index एक downfall में जा रहे हैं, तो TBS motor में long key entry नहीं बनती है, अगर अब भी भी किसी position में आप एक higher rate पर अगर आपने बाया किया हुआ है, तो अभी sell कर दें, इसमें अभी आप इसका जो level है, exact buying का वो 770 के अभव है, अभी इसमें buying हम नहीं देख सकते, क्योंकि market एक bear face में है, और कहीं ना कहीं market को, आपके T TBS motor को एक resistance face करने को मिल रहा है इस level पे, आप यह देखे इस level पे एक resistance है, और market पहले भी यहीं से down आया था, और market अब यहां पे again उसी resistance पे, अब यह level breach करना TBS motor के लिए अभी के साब से काफी मुश्किल है, तो अभी आने वाले दिनों में आप TBS motor में एक अच्छी खासी ग मार्केट में supply circulate होगा, तो उसका price नीचे जाना ही जाना है, I hope आपको यह TBS motor की analysis पसंद आई हो, और अगर in case TBS motor को लेके अगर आपको कोई भी doubt है, या आपकी कोई position फसरी है, और आपको कहां निकालना है, कैसे करना है, तो description box में मैंने अपना phone number भी मेरा mention है, आप मेरे को follow कर सकते हैं, मेरे को whatsapp पे join कर सकते हैं, मेरे telegram channel को join कर सकते हैं, अगर अभी तक आपने मेरे youtube channel को subscribe नहीं किया है, तो please subscribe the channel and press the bell icon, ताकि next video की notification आपको timely मिलती रहे, so thank you guys for watching this video.